हेलो फ्रेंड्स, मैं Ruchiajay और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक चॉकलेट की रेसिपी। ये peanut butter balls हैं जिन्हें मैंने कोट किया है चॉकलेट से। ये बहुत ही आसान है बनाना और बहुत ही यमी होती है। तो चलिए शुरुआत करते हैं इसे बनाने की। तो इसे बनाने के लिए मैंने आधा कप Roasted peanuts लिए हैं और आधा कप जो Salted peanuts मिलते हैं ना, वो लिए हैं। इन दोनों पीनट्स को हम ग्राइंड कर लेंगे। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे लिया है puffed rice एक कप। तो वन कप puffed rice है, इसे भी हम ग्राइंड कर लेंगे पाउडर में। अब एक बोल के अंदर हम लेंगे peanut butter हाफ cup. इसे थोड़ा मीठा बनाने के लिए मैं इसमें डालूंगी शहद यानी कि Honey वन फोर्थ cup. Next इसके अंदर हम डालेंगे vanilla essence half teaspoon, तो आधा चम्मच vanilla essence डालेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसके अंदर अपनी ग्राइंडेड चीज़ें डालेंगे। पहले डालेंगे पीनट्स, उसके बाद puffed rice, और अब साफ हाथों से हम इसे मिक्स करेंगे। आप चाहें तो इलेक्ट्रिक बीटर के हेल्प से भी इसे मिक्स कर सकते हैं। और इसे अब हम शेप करेंगे स्मॉल बॉल्स में। आप चाहें तो अपने हाथों को ग्रीस कर सकते हैं ऑयल से या बटर से। और इस तरह की हम बॉल्स बनाएंगे। आप जितना साइज़ चाहते हैं उतने साइज़ की बॉल्स बनाएं और इस तरह से आप एक बटर पेपर पे इस पर रख लें या आप इसे एक ग्रीस प्लेट में भी रख सकते हैं। और इसे रेफ्रिजरेट कीजिए for one hour. After one hour हम चॉकलेट को मेल्ट करेंगे, जिसके लिए मैंने डार्क चॉकलेट ली है 200 ग्राम्स और वाइट चॉकलेट 50 ग्राम। आप इसे ग्रेट कर सकते हैं या इस तरह से ग्राइंड कर लीजिए। नेक्स्ट हम चॉकलेट को मेल्ट करेंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ एक पैन में पानी लिया है। जैसे ही पैन में जो पानी है उबलने लगे, आप उसके ऊपर एक बाउल रख दें जिसमें मैंने अपनी ग्रेटेड चॉकलेट रखी है। गैस को आप मीडियम फ्लेम पे रखें। एक बार पानी गर्म हो जाए उसके बाद आप इसे मीडियम फ्लेम पे रखें और इसे हम इस तरह से मेल्ट करेंगे। देखिए इस तरह से ये मेल्ट होगी। जो गैस की फ्लेम है उसे आप मीडियम ही रखें। तो आप देख सकते हैं हमारी चॉकलेट अच्छे से मेल्ट हो गई है। इस टाइम पे आप अपनी गैस को ऑफ कर दें, पर इस चॉकलेट के बॉल को आप इस गर्म पानी के पैन पे ही रखें और फ्रिज से हम निकालेंगे अपनी बॉल्स को। तो देखिए हमारी बॉल्स जो है सेट हो चुकी हैं। अब हम एक एक करके इन बॉल्स को अपने चॉकलेट, मेल्टेड चॉकलेट में डालेंगे। इस तरह से आप डालिए और स्पून की हेल्प से इसे अच्छे से कोट कीजिए। इस चॉकलेट वाले बॉल के नीचे मैंने अपना वार्म वाटर का पैन रखा हुआ है और इस तरह से आप इसको एक बटर पेपर पे प्लेस करते आप इस बात का ध्यान रखें कि एक टाइम पे एक ही बॉल को कोट करें और ये जो आपकी चॉकलेट है ताकि मेल्टेड रहे, इसके लिए आप इसे गर्म पानी वाले पैन के ऊपर ही रखें, पर गैस को ऑफ़ रखें। तो इसी तरह मैंने सारी बॉल्स कोट कर दी हैं चॉकलेट से। अब इसे मैं रेफ्रिजरेट करूँगी फॉर फिफ्टीन मिनट्स। पंद्रह मिनट के बाद मेरी चॉकलेट सेट हो चुकी है और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कोटिंग हुई है। तो आप चाहें तो ऐसे हल्के हाथों से साइड से इसकी ब्रेक कर सकते हैं, एक्स्ट्रा चॉकलेट निकाल सकते हैं। तो आपने देखा कितना आसान है इन बॉल्स को बनाना। I hope आपको मेरी रेसिपी पसंद आएगी। बहुत ही सिंपल है और इजी है बनाना। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आप नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। तो आपको बताती हूँ ये अंदर से किस तरह से दिखेगा। तो देखिए इस तरह से दिखता है। I hope आपको मेरी रेसिपी पसंद आएगी। Thank you.